नमस्कार मैं प्रदीप रहदास सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल को लाइक करें हमारे सभी वीडियो शेयर करें सभी मित्रों को अपने संगीत प्रेमी साथियों को और हमारे सभी वीडियो सभी लोग देखें साथ में सभी वीडियो के साथ साथ आप लोग हमारे टेलिग्राम चैनल को जॉइन करें जिनका दो टेलिग्राम चैनल हैं एक है PSF Skill Development Service Instrumental Music Training Center जो की ये Training Center संचालित होने जा रहा है हमारे घर से जो की दृष्टी वाधितों के लिए Free है सभी दिव्यांग साथियों के लिए Free और अन्य साथियों के लिए अन्य सभी साथियों के लिए 1200 रुपे शुल्क के साथ खुलने जा रहा है जो की Government Register Center है साथ ही आप दूसरा चैनल भी हमारा जॉइन करें टेलिग्राम का जो है Music Theory जिसमें आपको Music Theory से संबंधित जानकारी मुझाब Music की भरतियों से संबंधित जानकारी Theory से संबंधित जानकारी और अन्य किताबें PDF फॉर्मेट में आप सब को मिल जाएंगी साथ ही आप सब ही हमारे मतलब इन दूनर टेलिग्राम चैनलों को जॉइन करें जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है साथ ही यदि आप बुंदेल खंड से बिलोम करते हैं और बुंदेली लोक गीत या फिल्मी गीत लोक गीत या भजन हमारे यूटूब चैनलों से परसारित कराना चाहते हैं तो दूसरा हमारे यूटूब चैनल है बुंदेली लोक माधुरी उसे भी सब्सक्राइब करें जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी हुई है साथ ही आप अपने क्षेतर में यदि कोई कारिक्रम कराना चाहते हैं तो यदि कराना चाहते हैं या चाहते हैं स्पीसल बादक तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मॉवाइल नमबर दिये हुए हैं और वाटसेप नमबर दिये हुए हैं उन पर संपर्क करें ताकि आपको इस्पेसल बादक और साथ में आप अपने क्षेतर में कोई कारिक्रम करा सकें तो आईए अब आज का वीडियो शुरू करते हैं मैं हूँ आप सबका मित्र प्रदीप रहदास स्वागत करता हूँ आप सबका अपने यूटूब चैनल प्रदीप रहदास यूटूब चैनल में जी हां साथियों आज हम आपको परिशे देने जा रहे हैं बिलावल थाट के अंतरगात आने वाला राग दुरुगा राग दुरुगा की आपको जानकारी देने जा रहे हैं राग दुरुगा बिलावल थाट का राग है इसमें मा और नी स्वर वर्जित हैं कौन से स्वर वर्जित हैं गा और नी ठीक है गा और नी स्वर वर्जित हैं अन्य सभी स्वर शुद्ध लगते हैं गा और नी वर्जित होने के कारण इस राग की जाती आडव आडव है तो आईए आप इसका गायन समय देख लेते हैं मित्रों इसका गायन समय मित्रों मैं फिर से इसका गायन समय बता देता हूँ इसका गायन समय रात्री का दुईतिय प्रहर है इसका वादी स्वर धैवत है समवादी रिशाव है इसमें एक दोहा भी है आप लोग दोहा भी नोट कर लें दोहा क्या है क्योंकि मित्रों कई रागों का दोहे के माध्यम से भी परिचाय दिया जा सकता है है ना यदि आप लोग परिचाय जानना चाहते हैं और परिचाय आपको शौट कट में भी चाहिए तो ये दोहे बगेरा भी बहुत काम आते हैं तो मैं आपको इसका दोहा भी बता दे रहा हूँ तो इसका दोहा है थाट बिलावल गनिवर जित औरव औरव जाती धारे स्वर समबाद करत जब गावत गुनिजन रात्री तो ये तो था इसका परिचाय अब आईए हम इसके आरोह अरोह पकड देख लेते हैं ठीक है आरोह अरोह पकड पन देखते हैं इसका तो आरोह अरोह अरोह पकड इस परकार है देखिएगा ये इसका आरो आबरो है एक वार ठरसे देखिए सारे गमा पार्दा धासा साधा पार्मारे साथ ठीक है? पकड़ है? पकड़ है इसकी? सारे मा पार्मा पार्मारे सारे धासा एक वार ठरसे देखिए पकड़ पकड़ एक वार ठरसे देखिए रे मा पार्मा पार्मारे सारे धासा ठीक है? ये इसकी पकड़ है अब अपन इस राग में क्या जानेंगे? इसकी विशेस्ता देखते हैं ठीक है मित्रों? इस राग की कुछ विशेस्ताएं हैं उन्हें देखते हैं आईए मित्रों पहली विशेस्ता यह है कि इस राग को हिंदुस्तानी संगीत में दुर्गा राग कहते हैं करनाटक संगीत याने डक्षिनी संगीत में इस राग को शुद्ध सावेरी नाम से जाना जाता है दूसरी विशेस्ता मित्रों यह है कि इस राग को मतलब दुर्गा राग दो है एक बिलावल थाट से माना जाता है जिसका परिचे हम अभी इस में मतलब दे रहे हैं अभी परिचे जिसका हमने पीछे बताया और अभी उसके विशे में बता भी रहे है दूसरा खमाज थाट से माना जाने वाला राग दुर्गा भी है किंतु मित्रों प्रथम राग ही अधिक प्रिचलित है दूसरा राग अधिक प्रिचलित नहीं है इस राग में धापा नहीं धामा रेधा इनकी संगती विशिष्ट है यह इसकी तीसरी विशेस्ता है मित्रों चौती विशेस्ता है कि इसमें यह उत्तरांग प्रधान राग है न्यास के स्वर न्यास के स्वर मा को छोड़का इसकी सभी स्वर है मिलता जुलता राग है राग जल्धर केदार आईए अब इसका सरगम गीत देखते हैं नौवी मात्रा से प्रारंब है तो अपन उसको देखते हैं सरगम गीत सरे मापादा मापादा साधा पामारे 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 साधा पामा मा पा धा, मा पा धा, सा धा पा, मा मरे सा, है ना, सारे मा पा धा, सारे मा पा, पहली लाइन, धा मा पा धा, तूसरी लाइन, सा डेस, धा पा, मा मरे सा, ठीक है, फिर क्या है सारे धासा मापाधा मापाधा मापा दूसरी लाइन है दूसरी लाइन है सारे धासा सारे धासा पाधा मारे सारे धासा पाधा मारे पा मापा मारे सा सारे धासा पाधा मारे पा मापा मा मारे सा सारे माँ पादा माँ पादा साधा पामा मारे साम तो ये है ठीक है फिर क्या है अगली लाइन है सारे धासा मतलब धा में जो है नीचे बिंदू लगेगी क्योंकि ये मंदर धाई बात है मित्रों सारे धासा पहली लाइन पादा मारे दूसरी लाइन पादेस मापा पादेस मापा तीसी लाइन मामारे साम ठीक है चौथी लाइन अब आया है अंतरा ठीक है अंतरा ये स्थाई थी अब अंतरा अंतरा है माम क्या है मामा पादा सारे साधा था सारे मारे साधा मामा पादा सारे साधा था सारे मारे साधा ठीक फिर इसमें क्या है मामा पादा मामा पादा पहली लाइन साधेस रे सा सा डेस रेसा दूसरी लाइन तीसरी लाइन साहरे साहरे मैं अब यहां से ऊपर बिंदू लगेंगी शवरें के ठीक है इसको छोड़ कर सारे मारे साधा इन सभी में उपर बिंदू लगेंगी ठीक है अगली लाइन क्या है मित्रों? सारे धासा पाधा मारे पामा पामा मरे साँ क्या है? सारे धासा पाधा मारे पामा पामा मरे साँ है ना? सारे धासा पहली लाइन पाधा मारे दूसरी लाइन पा मा पा तीसी लाइन पा डेस मा पा तीसी लाइन मा मारे सा चौथी लाइन ठीक है? तो ये सरगम है आईए आपन इसे गाकर देखते हैं एक बार आईए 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 सारे दासा, पाधा मारे पाधा मामरे सारे दासा, पाधा मारे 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 सारे दासा, प मा पादा सादा पाद मा मारे सादा मा पादा सारी मा पादा सारी सादा सारी मारे सादा सारी सारी दा सारी मारे सारी दा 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 सारी पा मा पा मा मरिसा, सरी मा पाधा मा पाधा साधा पा मा मरिसा, सरी मा पाधा मा पाधा साधा पा मा मरिसा, सरी दासा, पा पा मा पा मा मरिसा, पादा मरेशा् पादा साथ पादा पादा म मरेशा अंत्रा सारे धा सा सारे धा सा मंप geldi आ आ सारे मा प्रेद आ आ आ आ तो मित्रों ये रहा आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें अवश्चे बताएं और जो भी अपने सुझाओं हों हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताएं बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार